Hello everyone, welcome to electrical department. आज के सेशन में हम लोग Polytechnic 6th semester का subject installation, maintenance and repair of electrical equipment का दूसरा चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। दूसरा चैप्टर है आपका installation. इसके पिछले वीडियोस में हमने पहला चैप्टर समाप्त कर दिया है। जो भी टॉपिक आपके Syllabus में दिए गए थे सभी टॉपिक को बहुत ही आसान एक्सप्लेनेशन करते हुए समाप्त किए हैं। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट के लिंक से जाकर आप लोग पहला चैप्टर के वीडियोज़ देख सकते हैं। आज के सेशन को अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके Syllabus में पढ़ना क्या है। देखिए, आपका जो दूसरा चैप्टर है वो है installation, मतलब कि संस्थापन। इसका पहला वाला चैप्टर जो था वो छोटा चैप्टर था, ज़्यादा टॉपिक इसमें नहीं थे, वो चौदह पीरियड का ही चैप्टर था। और पहले वाले चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं, पाँच या आठ नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में पहले चैप्टर से आते हैं। लेकिन दूसरा चैप्टर जो है, क्योंकि इस पूरे IMRE सब्जेक्ट में तीन ही चैप्टर हैं, तो पहला चैप्टर समाप्त हो गया है, दूसरा अब हम पढ़ाने जा रहे हैं। तो दूसरा चैप्टर जो है आपका वो चालीस पीरियड का है। और ये installation आप समझ रहे हैं बहुत वास्ट टॉपिक है, मतलब कि बहुत बड़ा टॉपिक है ये। इसको कम से कम काफ़ी टाइम लग जाएगा, एक महीने से ज़्यादा टाइम लग जाएगा इसको समाप्त होने में। तो धीरे धीरे करके हम लोग समझते चलेंगे तो कोई भी कठिन सब्जेक्ट नहीं है, समझाते चलेंगे सभी टॉपिक को आप लोग को अच्छे समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले देखिए हमको पढ़ना है कि installation होता क्या है, installation का मीनिंग क्या है। इसके बाद हमको देखना है installation of transmission and distribution lines, erection of steel structure, connecting jumper, tee off point, joint and dead ends, crossing of road, street, power telecommunication lines and railway line crossing, clearance. तो ये सब टॉपिक पढ़ने हैं। ये सब टॉपिक है क्या चीज़ अभी आपको हम बताएंगे, जब आपको बताएंगे कि installation क्या होता है और transmission line और distribution line का installation करने में किन किन इक्विपमेंट या किन किन मटेरियल की आवश्यकता होती है। ये सभी टॉपिक उसी के उसी के हैं, तो सभी को बताएंगे पूरे डिटेल में। तो सबसे पहले हम देखते हैं installation क्या होता है। तो अब हम समझते हैं कि installation क्या होता है। देखिए, installation का हिंदी मीनिंग अगर बात करें तो installation का मतलब होता है संस्थापन। आप लोग से कभी न कभी सुने होंगे कि इस चीज़ का स्थापना किया गया या कोई भी नया चीज़ हो, कोई भी चीज़ होता है तो उसको क्या करते हैं हम उसको, मतलब कि जैसे कि घरों में वायरिंग होता है, तो घरों में जब वायरिंग होता है तो वहाँ पर हम जैसे क्या लगाते हैं, बोर्ड लगाते हैं, सॉकेट लगाते हैं, लाइट लगाते हैं। इन सभी को हम केबल के माध्यम से एक स्ट्रक्चर के एक स्ट्रक्चर के रूप में लगाते हैं। तो क्या होता है, जो आपका इलेक्ट्रिकल वायरिंग होता है वो भी क्या है, एक प्रकार का एक विद्युत संस्थापन है, एक इलेक्ट्रिकल installation है। तो देखिए यहाँ पर हमने बताया कि इलेक्ट्रिकल वायरिंग जो है एक विद्युत संस्थापन है। इसमें एक केबल और इससे संबंधित उपकरण, स्विच, सॉकेट और लाइट को एक स्ट्रक्चर में स्थापित किया जाता है।
तो कहने का मतलब यही है कि जो installation होता है उसका मतलब है कि कई प्रकार के उपकरण को एक स्थान पर हम क्या करते हैं, एक स्थान पर स्थापित करते हैं ताकि एक ही स्थान से उस चीज़ को ऑपरेट कर सके। जैसे आप लोगों ने सब स्टेशन देखा होगा, तो सब स्टेशन के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, किसी खाली स्थान को चयन करते हैं, उसके बाद वहाँ पर सब स्टेशन में जो जो भी जो भी उपकरण लगते हैं उन सबका वहाँ पर स्थापन किया जाता है। इसी को बोला जाता है संस्थापन, installation. मतलब नई चीज़ों को स्थापित करना क्या कहलाता है, installation कहलाता है। तो इसका अगर डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से इसका दिया जाएगा कि वैद्युत संस्थापन जो है, वैद्युत संस्थापन जो है एक विशेष उद्देश्य को पूरा करने के लिए विद्युत उपकरणों का एक संयोजन है। इसका बिल्कुल नॉर मतलब कि बिल्कुल आसान शब्दों में आप समझ सकते हैं कि जैसे भी कि आप घरों में जब आप इलेक्ट्रिकल वायरिंग करते हैं तो किस उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए करते हैं, ताकि हम घरों में मतलब कि एक ही स्थान से क्या करें, जो भी हमारे घर में लाइट हो गया, जो भी चीज़ लगा हो उसको हम ऑपरेट कर सकें, उसको हम मतलब कि सही तरीके से ऑपरेट कर सके, इसलिए करते हैं। यहाँ पर उदाहरण में हमने लिखा भी है कि जैसे इलेक्ट्रिकल वायरिंग जो है आपका एक विद्युत संस्थापन है, इसमें कई उपकरण जैसे बोर्ड, सॉकेट, लाइट आदि का एक संरचना में केबलिंग किया गया होता है और यह डोमेस्टिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाता है। तो हमने आपको दो एग्जाम्पल बताए, एक इलेक्ट्रिकल वायरिंग जो है एक संस्थापन एक प्रकार का, और आप सब स्टेशन भी इसी तरह से ले लीजिए। सब स्टेशन भी क्या करता है, किसी विदेश विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए संस्थापित इसका installation किया जाता है ताकि हम क्या करें, सब स्टेशन क्या काम क्या काम करता है, वोल्टेज को स्टेप अप करता है, स्टेप डाउन करता है, वहाँ पर मीटरिंग का कार्य होता है, बहुत सारे कार्य होते हैं जो सब स्टेशन में होते हैं। तो सब स्टेशन का भी installation इसलिए किया जाता है। तो installation वर्ड से आप लोग समझ पा रहे होंगे कि installation का मतलब क्या है। जैसे हम एक घर बनाते हैं तो वहाँ पर पहले ज़मीन की व्यवस्था करते हैं, उसके बाद वहाँ पर उसमें जो भी घर बनाने में जो भी मटेरियल लगते हैं उन सबको स्टेप बाय स्टेप क्या करते हैं, यूज करते हैं और एक प्रकार से घर बन के तैयार हो जाते हैं। कहने का मतलब वहाँ पर एक घर स्थापित किया जाता है या installation किया जाता है। Installation का नॉर्मल मीनिंग यही है। और अगर डेफिनेशन की बात करें तो विद्युत संस्थापन जो होता है एक विशेष उद्देश्य को पूरा करने के लिए विद्युत उपकरणों का एक संयोजन है। अब मेरी बात आप ध्यान से सुनिए। जैसे कि हमने आपको बताया कि जो installation होता है वो यही होता है कि किसी भी उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए विद्युत उपकरणों का एक संयोजन होता है। तो यहाँ पर हमने इलेक्ट्रिकल installation के बारे में बताया, क्योंकि आप इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हैं तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकल installation के बारे में समझना है। अब बात आती है कि जो यहाँ पर आपके Syllabus में दिया गया है installation of transmission line and distribution line, इसको पहले आप समझिए क्योंकि यही बेसिक है। अगर आप इसको समझ लेंगे तो आप अगर एग्जाम में नहीं भी पढ़ के जाएंगे तो आप अच्छे से लिख पाएंगे, क्योंकि मीनिंग समझ लिए हैं कि installation of electrical transmission line and distribution line, आपका अगला टॉपिक यही है, installation of transmission line and distribution line. तो इसका मतलब क्या है, तो आपको बता दें जो transmission line जो होता है आप लोग देखे होंगे, अब देखिए यहाँ पर आप देख सकती हैं transmission line है आपका, ठीक है, ये क्या है आपका transmission line है। तो देखिए installation of transmission line and distribution line क्या मतलब है कि यहाँ पर जो आप transmission line देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर जो आप transmission line, ये वाला transmission line जो देख रहे हैं, इसको installation कैसे करते हैं, मतलब कि इसको पहले क्या करेंगे, पहले टावर को खड़ा करेंगे, उसके बाद वायर को किसी भी किसी भी मशीन की सहायता से ऊपर ले जाएंगे, फिर वहाँ पर उसको जितना भी जितने मीटर की दूरी पर रखना होगा वैसे करेंगे। तो सारा एक स्टेप होता है। तो इसमें क्या होता है, transmission line में बहुत सारे उपकरण होते हैं, क्योंकि जो transmission line की केबल्स होती हैं, आप लोग देखे होंगे मोटे मोटे केबल होते हैं, तो उस केबल को किस प्रकार से हमको रखना चाहिए, एक स्थान से अगर दूसरे स्थान पर ले जाना है तो उसको कैसे करेंगे। तो installation of transmission line का मतलब यही होता है कि एक transmission line को हम किस प्रकार से उसको स्थापित करेंगे अगर हमको किसी जगह स्थापित करना हुआ, या transmission line का earthing कैसे करेंगे, transmission line में जो सैग होता है, स्पैन होता है, ग्राउंड क्लियरेंस होता है, उसको कैसे करेंगे। फिर क्या बात आती है कि जो transmission line का टावर होता है उसको कैसे खड़ा करेंगे। transmission line का जो पोल एक होता है, टावर होता है, जो मतलब कि छियासठ केवी से ऊपर लाइन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए हम टावर का प्रयोग करते हैं। और पोल का भी आप घरों में देखे होंगे, जो सीमेंट वाला पोल होता है, इस सीमेंट वाला पोल होता है वो भी देखे होंगे, उसको कैसे खड़ा किया जाता है। transmission line का earthing कैसे करते हैं, इंपॉर्टेंट crossing पर लाइन कैसे ले जाते हैं, कहने मतलब अगर जैसे यहाँ पर रेल की पटरी गई है और यहाँ से आपको transmission line ले जाना है तो उस उसको किस प्रकार से ले जाएंगे। तो transmission line के installation का मतलब यही होता है कि transmission line को आप installation मतलब कि स्थापित कैसे करेंगे, तो यही पढ़ना है। तो इसके लिए हमको सबसे पहले समझना होगा कि transmission line होता क्या है। तो अब हम देखते हैं transmission line क्या होता है, और जितना भी चीज़ें आपको बता रहे हैं, जो बोल रहे हैं वो भी, और जो यहाँ पर आपको स्क्रीन पे दिखा रहे हैं वो भी, आप सारी चीज़ें अपने नोट्स में नोट करते चलिए। अब देखिए, चूँकि हमारा टॉपिक ही है कि transmission line का installation, पहले ये पढ़ना है, फिर पढ़ना है distribution line का installation. तो transmission line जो होता है उसको हम दो प्रकार से ले जाते हैं, आप लोगों को पता होगा, एक होता है ओवरहेड, एक होता है अंडरग्राउंड। ओवरहेड वाला तो टावर के ऊपर से ले जाते हैं, टावर की सहायता से ले जाते हैं, और जो अंडरग्राउंड होता है वो भूमि के नीचे से जाता है। तो दोनों को कैसे स्थापित किया जाता है, उसका एक स्टेप होगा, एक सिस्टम होगा, एक नियम होगा, तो उस नियम को कैसे फॉलो किया जाता है, क्या-क्या होते हैं, यही सब पढ़ना है। सबसे पहले अब हम देखते हैं transmission line क्या होता है। तो देखिए transmission line जो होता है, जैसे देखिए पावर प्लांट जो होता है वहाँ पर हम बिजली का उत्पादन करते हैं, ठीक है। बिजली का उत्पादन कितने केवी करते हैं, इलेवन केवी का हम बिजली का उत्पादन करते हैं।
अब वहाँ से हमको क्या ज़रूरत होती है कि उसको एक स्थान से बिजली को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना है। तो बिजली को एक स्थान से दूसरे स्थान के ले जाने के लिए हमको स्पीड चाहिए, ताकि हाई स्पीड रहेगा तो जल्दी से पहुँच जाएगा। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, 11 केवी को कन्वर्ट कर देंगे किसमें, 66 केवी में, ठीक है। 11 केवी को 66 केवी में कन्वर्ट करेंगे। इसके बाद 66 केवी में जब कन्वर्ट कर देंगे उसके बाद हमको ज़रूरत होगी transmission line की। तो वहीं पर यहाँ पर हमने लिखा है कि बिजली को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए स्पीड की ज़रूरत होती है और छाछठ केवी से अधिक के करंट को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए हम टावर का उपयोग करते हैं और टावर के माध्यम से करंट को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाया जाता है। और transmission line में A C S R aluminium conductor steel reinforced मोटे A C S R wire का उपयोग किया जाता है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा transmission line होता क्या है। transmission line का प्रयोग हम किस लिए करते हैं, जो पावर प्लांट पर बिजली का उत्पादन होता है उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए हम transmission line का प्रयोग करते हैं। और transmission line जो होता है वो एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स्ड का वायर होता है। यही होता है आपका transmission line. अब यहाँ पर एक चित्र में दिखा देते हैं transmission line में कौन-कौन से पार्ट होते हैं और उन सबको कैसे स्थापित किया जाता है। इसके बाद आप आगे पढ़ेंगे। यहाँ पर हमको केवल आपको बताना था कि transmission line होता क्या है। अब यहाँ पर जो आप दो टावर देख रहे हैं, नंबर एक टावर ए, नंबर दो टावर ए, तो दो टावर के बीच की जो दूरी होती है उसी को बोला जाता है स्पैन। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पैन, दो टावर के बीच की दूरी क्या बोला जाता है, स्पैन बोला जाता है। और transmission line के बारे में अगर आपको बताएं तो transmission line में जो तीन फेज़ वायर होते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दो तीन, तीन फेज़ वायर होते हैं और एक बिल्कुल जो ऊपर से जाता है वो earthing वायर होता है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ये क्या है, ये फेज़ वायर है, ये तीन मतलब यहाँ पर आपको जो दिख रहे हैं ये तीन फेज़ वायर हैं और यहाँ पर जो ऐसे करके ऐसे निकला है इसको क्रॉस आर्म बोलते हैं। तो क्रॉस आर्म को कैसे स्थापित करते हैं ये भी आप इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। यहाँ पर मतलब कि एक transmission line के जो टावर होता है उसको कैसे खड़ा करते हैं, कौन कौन सा मेथड होता है, ये सब आप आगे पढ़ेंगे। और यहाँ पर तीन जो आपका फेज, फेज वायर हो गया और एक ऊपर जो जाता है उसको earthing वायर बोलते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक टॉपिक है, यहाँ पर एक लिखा गया है stock bridge damper, stock bridge damper ये क्या होता है आपको बता देते हैं। स्टॉक ब्रिज डैम्पर जो होता है, देखिए जो स्टॉक ब्रिज डैम्पर होता है, जैसे कि अगर जैसे जब कभी भी जब वोल्टेज को जब हाई वोल्टेज जब हाई वोल्टेज इससे गुजारा जाता है तो आप लोग देखे होंगे वायर में एक झंझनाहट उत्पन्न होता है। तो उस झंझनाहट को कम करने के लिए ही स्टॉक ब्रिज डंपर लगाया जाता है। जब हाई वोल्टेज को इस वायर से जब हाई वोल्टेज को गुजारा जाता है तो इसमें बहुत अधिक झंझनाहट उत्पन्न होता है और उसी झंझनाहट को कम करने के लिए स्टॉक ब्रिज डंपर लगाया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे टर्म हैं installation transmission line को लेके, वो सब इसमें आपको नहीं पढ़ना है, बस उनको कैसे लगाना होता है। जैसे यहाँ पर यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये जो ऐसे दिख रहा है, यहाँ पर ऐसे करके ये ये क्रॉस आर्म है। तो इसको कैसे लगाना है, टावर कैसे खड़ा करना है, earthing कर कैसे करना है। यहाँ पर एक चीज़ और दिख रहा होगा आपको, ये चीज़ यहाँ पर जो ये वाला वायर है, ये वाला वायर ऐसे करके दो वायर गए हैं, इसका नाम होता है जंपर वायर, इसको जंपिंग वायर बोलते हैं। इसका काम क्या काम क्या होता है, इसको कैसे स्थापित करते हैं, तो यही सब आगे पढ़ना है। बस अभी आप ये जान लीजिए कि transmission line का प्रयोग हम वोल्टेज या करंट को फॉर्म को, वेव के फॉर्म को एक एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए करते हैं। अब हमको इसी चैप्टर में अगला टॉपिक है आपका what is distribution line. Distribution line करके टॉपिक नहीं है, लेकिन टॉपिक दिया गया है installation of transmission line and distribution line. तो हमने आपको समझा दिया कि transmission line क्या होता है। अब आपको बताते हैं कि distribution line क्या होता है। तो देखिए जो distribution line होता है, distribution line का उपयोग हम इलेक्ट्रिक सप्लाई को अलग अलग जगह डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप चित्र में देख सकते हैं, यहाँ पर इस चित्र में देख सकते हैं कि ये आपका पावर प्लांट है। यहाँ पर जो पावर प्लांट में 11 केवी को हम जनरेट करते हैं, उत्पन्न करते हैं। उसके बाद इसको क्या करते हैं, स्टेप अप ट्रांसफार्मर की सहायता से इसको इसको वोल्टेज को स्टेप अप कर लेते हैं, मतलब बढ़ा लेते हैं वोल्टेज को। इसके बाद यहाँ पर आ जाता है आपका ट्रांसमिशन, यहाँ पर आपका आ जाता है transmission line, वो transmission line का टावर। यहाँ से हम जो यहाँ पर वोल्टेज जो मतलब कि जो पावर प्लांट में जो इलेक्ट्रिक को जनरेट करते हैं, यहाँ से ट्रांसमिट करते हैं और ट्रांसमिट के बाद ट्रांसमिशन सब स्टेशन आता है। जब हमको मतलब घरों में, जब घरों में सप्लाई देना होता है तो वहाँ कहाँ से आता है, सब स्टेशन से आता है। तो इलेक्ट्रिक सप्लाई को कई जगह पर सप्लाई करने के लिए हम सब स्टेशन का प्रयोग करते हैं। अब आप इसे इस एग्जाम्पल के माध्यम से समझ सकते हैं। जैसे कि आप किसी शहर में रहते हैं, अब पावर प्लांट में बिजली बनने वाली बिजली transmission line की मदद से आपके पास किस आपके पास के किसी सब स्टेशन में आ गया है। कहने मतलब आप कहीं भी रहते हैं तो अगर पावर प्लांट से जो बिजली का उत्पादन होता है वहाँ सबसे पहले transmission line की मदद से उसको किसी सब स्टेशन पर पहुँचाया जाता है। सब स्टेशन से पहुँचाने के बाद लेकिन हमें बिजली की ज़रूरत तो हमारे घरों में, इसके अलावा कंपनी आदमी है, तो अब आगे हम इलेक्ट्रिकल सप्लाई को पहुंचाने का काम distribution line का होता है। तो कहने मतलब जो घर होते हैं, सर्विस कनेक्शन जिसको बोलते हैं, जो घर होते हैं अगर उनको इलेक्ट्रिक सप्लाई देना है तो वो सब स्टेशन के माध्यम से आपके घरों तक जो होता है आता है, और इसी को बोलते हैं distribution line. मतलब जो इलेक्ट्रिक सप्लाई को इलेक्ट्रिक सप्लाई को क्या करता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है। अब देखिए यहाँ पर आप इस चित्र में भी देख सकते हैं, यहाँ पर एक पोल है और पोल के माध्यम से सर्विस लाइन ये गया है, जो यहाँ से जो लाइन जाती है घरों में इसको बोलते हैं सर्विस लाइन, और इसी की क्या बोलते हैं जो लाइन गई है इसको बोलते हैं distribution line. Distribution line काम क्या करता है, घरों में इलेक्ट्रिक सप्लाई को अलग अलग जगह डिस्ट्रीब्यूट करता है।
यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि सब स्टेशन से जो भी वोल्टेज आता है, सब स्टेशन से सब स्टेशन से जो भी वोल्टेज आता है, सबसे पहले हम अपने ज़रूरत के अनुसार उसको स्टेप डाउन करते हैं। इसके बाद वोल्टेज को हम distribution line की मदद से कस्टमर के पास पहुंचा देते हैं। तो ये चीज़ें था आपका पढ़ना था सबसे पहले टॉपिक जो था installation of transmission and distribution line. इसके बाद का जो टॉपिक है वो है Erection of steel tower. कहने का मतलब जो इस प्रकार से आप टावर देखते हैं, कुछ इस प्रकार से ऐसे करके रहता है ना, ऐसे करके ऐसे करके टावर रहता है। इसको ये वाला पार्ट है, इसको क्रॉस आर्म बोलते हैं, यहाँ से earthing वायर कहते हैं। अब टावर को कैसे खड़ा करते हैं ये समझना है, क्योंकि जो टॉपिक है आपका Installation of transmission line, तो transmission line को कैसे इंस्टॉल करेंगे, तो सबसे पहला उसमें टॉपिक यही है आपका कि टावर को पहले खड़ा करना, कौन-कौन सी विधि से खड़ा करते हैं। अब चाहे वो टावर आपका स्टील पोल हो, लकड़ी का पोल हो, या फिर जो सीमेंट वाला आप घरों में देखते हैं घरों के आसपास वो वाला पोल हो, तो उन सबको कैसे खड़ा किया जाता है, उस पर वायर को कैसे लगाया जाता है, ये सब चीज़ें पढ़ेंगे। बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक है, बहुत ही अच्छे से आपको एक्सप्लेन करते चलेंगे। अब देखो थोड़ा देखिए थोड़ा आपको बता देते हैं कि नोट्स में आपको लिखना कैसे है, क्योंकि नोट्स में जो हमने लिखा है वो आपको दिखा देते हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट लेके अपने नोट्स में लिख लीजिएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको जो टॉपिक है आपका यही है 2.1 में installation of transmission and distribution line, मतलब कि संचरण और वितरण लाइन का संस्थापन। ये आपको समझा दिए हैं कि installation का मतलब क्या होता है, वही चीज़ जो आपको बताया है वही चीज़ हमने यहाँ पर लिखा भी है, आप स्क्रीनशॉट देख के लिख भी सकते हैं। फिर इसके बाद आपको हमने बताया कि what is transmission line, वही आपको लिखना है, क्योंकि बिना transmission line को जाने आप इसका installation नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर आपको पता ही नहीं है कि transmission line है क्या तो उसको आप कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे स्थापित करेंगे। तो सबसे पहले यही जानना है, क्योंकि ये बेसिक है आपका transmission line. तो transmission line के हमने बारे में हमने आपको बता दिया और फोर्थ सेमेस्टर में भी आप पढ़ चुके होंगे। तो transmission line के बारे में आपको डिटेल में लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है what is distribution line, distribution line होता क्या है इसको लिखना है। इसके बाद आपको देखिए अगला टॉपिक हो जाएगा आपका Erection of steel steel structure. तो ये कल हम आपको इमेज के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से बहुत ही अच्छे से आपको ये टॉपिक समझा देंगे कि Erection of steel structure मतलब स्टील की जो संरचना होती है इसको कैसे खड़ा किया जाता है, उसके कौन-कौन से मेथड होते हैं, सभी आपको पूरे डिटेल में बताएंगे। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।